श्री राघवेंद्राय नमः। 22 मार्च तेईस से नवरात्र का प्रथम दिन चल रहा है। आज प्रथमा है। आज माँ के उपासकों ने कलश रखी है और राम के चैत्र रामनवमी है। तो इसमें तो रामायण पाठ की की जाती है और रामायण में मुख्य भूमिका अदा करने वाले हनुमंत लाल के ऊपर मेरा ये वीडियो है। मैं आपको आठ नौ पार्ट में the best manager Hanuman part one, part two ऐसे करके नौ दिन तक चर्चा करूंगा। आज आपको मैं एक ऐसी परिस्थिति का अवलोकन कर रहा हूं कि सीता की खोज में अंजना नंदन हनुमंत लाल जामवंत नलनील के साथ समुद्र के तट पे गए हुए हैं और ये साबित हो चुका है कि रावण ही सीता माँ का अपहरण करके ले गया है। अब लंका कौन जाएगा इसकी मंत्रणा हो रही है। और जैसा कि मैंने कहा, हमारे सबसे अच्छे मैनेजर, चीफ मैनेजर कहिए, जो हनुमंत लाल हैं, जा करके ध्यान मुद्रा में बैठ गए। ऐसी परिस्थिति में क्या हनुमंत लाल को बैठना चाहिए? हमारे मैनेजर ने ये फैसला क्यों लिया? ये फैसला हनुमंत लाल ने ही लिया कि टीम की अगुवाई का नेतृत्व जामवंत जी महाराज कर रहे थे और ताकत होते हुए भी हमें अपने ताकत का गुमान नहीं करना चाहिए, बल्कि हमने, हमें अपने टीम लीडर की बात को मानना चाहिए। तो जो टीम दक्षिण दिशा में गई थी उसमें अंगद, नल, नील, मयंद, केसरी, जामन, हनुमान थे। आप सोच सकते हैं कि इस टीम के टीम लीडर हनुमान नहीं थे, इस टीम के टीम लीडर थे जामवंत जी महाराज। और जामवंत जी महाराज को एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी थी कि आप टीम लेकर के जा रहे हो, उसमें अंगद जी भी थे।
आपको माता का खोज करके लाना है। लेकिन हनुमंत लाल जा करके समाधि की मुद्रा में आ गए। तो टीम लीडर की बात को मानना और बल का घमंड न करना कोई हनुमंत लाल से सीखे। वो टीम लीडर के आगे अपनी बात को नहीं कर, रखना चाहते हैं। टीम लीडर अगर उनकी जरूरत को महसूस करेगा तो हमें बुलाएगा। यही वजह है कि हनुमंत लाल जा करके सरकार के ध्यान में समंदर के किनारे बैठ गए और यहाँ बंदरों में और भालुओं में ये चर्चा होने लगी कि जाएगा कौन। अंगद जी ने कहा कि मैं जाऊंगा तो आ नहीं सकता हूं, और जामवंत जी ने कहा जब ही त्रिविक्रम भय खरारी, जब नारायण बामन रूप में हुए थे तब मैं इस पूरे ब्रह्मांड का परिक्रमा नौ बार करके तुरंत ही उपस्थित हो गया था, लेकिन अब पहले जैसा बल नहीं रहा। ये मंत्रणा पूरे दल में हो रही थी। तब तक एक बंदर ने कहा कि साहब हनुमंत लाल कहाँ है? अंगद जी जा ही नहीं सकते, जामवंत जी जा ही नहीं सकते, तो बचा कौन? हनुमान जी बचे। तब पूरी की पूरी जो ये टीम है उस स्थान पे पहुंची है जहां हनुमान जी थे। प्रिय मित्रों, ये आप एक चीज सीखो, आप कहीं भी नौकरी करते हो तो हनुमंत लाल से ये सीखो, टीम भावना को का हमें आदर करना है। We should respect our team sentiments and we should follow the order of team leader. ये कोई जरूरी नहीं है कि टीम लीडर हमसे ताकतवर ही हो। जामवंत जी तो कह दिए कि पहले वाली ताकत अब हमें नहीं रही, और जामवंत जी कह दिए, अंगद जी कह दिए कि मैं जाऊंगा लेकिन आने का कोई गारंटी नहीं है। इस परिस्थिति में सारे के सारे लोग हनुमंत लाल के पास गए और कहते हैं, का चुप साधी रहे बलवाना, पवन तनय बल पवन समाना। हे पवन पुत्र, समंदर लांघने में पवन को जिस तरह से कोई श्रम नहीं लगता है, उसी तरह से तुम तो पवन के समान चले जाओ।